के लिए सबसे पहले इजराइल आकर खड़ा हुआ। भारत में इजराइल के राजदूत ने कहा कि पीएम मोदी की मां हीराबेन जी के निधन की खबर सुनकर दुख हुआ। मैं पीएम मोदी और उनके परिवार वालों के प्रति अपनी संवेदनाएं व्यक्त करता हूं। ओम शांति। इसके बाद अचानक Pakistan के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ की तरफ से भी एक ट्वीट आया। शहबाज शरीफ के इस ट्वीट को देखकर पूरी दुनिया हैरान है। शहबाज शरीफ ने पीएम मोदी को लिखा कि मां को खोने से बड़ा कोई दुख नहीं है। प्रधानमंत्री मोदी के साथ मेरी संवेदनाएं हैं। आपको बता दें कि हाल ही में नेपाल के नए प्रधानमंत्री बने पुष्प कमल दहल ने भी प्रधानमंत्री।
भारत के जो वज़ीर आज़म हैं नरेंद्र मोदी साहब, उनकी जो वालदा है उनका इंतकाल हो गया है। और मैं समझता हूँ कि भारत के वज़ीर आज़म लकी हैं कि उनकी वालदा जो हैं वो एक नेचुरल, जिसे आप कह लें डेथ उनकी हुई है। Pakistan के जो वज़ीर आज़म हैं या यहाँ पे जो लीडरशिप है उनकी जो जो वालदा हैं या तो वो इस हालात में फ़ौत होती हैं कि औलाद एग्ज़ाइल में बैठी होती है और उनको यहाँ पे।
आप देख सकते हैं इस वीडियो में बात हो रही है prime Minister modi ji की जो आज mother का देहांत हुआ उसके बारे में, और Pakistani media में भी बात हो रही है और Pakistan के करंट prime Minister Shahbaz Sharif ने ट्वीट किया है। हालांकि एक ऑब्वियसली एक मतलब होता है, पड़ोसी हों या जो भी मतलब देश हों जिनसे कनेक्शन होते हैं वो ट्वीट करते हैं। तो modi जी ने अपनी माता जी की जो अंतिम प्रक्रिया होने के बाद ही एक फंक्शन को अटेंड किया। पहले ये पूरा वीडियो देखते हैं, वीडियो के लास्ट में करते हैं पूरे टॉपिक पर बात। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आता।
आज आपसे एक इम्पॉर्टेंट बात करनी है और उस इम्पॉर्टेंट बात को शुरू करने से पहले भारत के जो वज़ीर आज़म हैं नरेंद्र मोदी साहब, उनकी जो वालदा है उनका इंतकाल हो गया है। और मैं समझता हूँ कि भारत के वज़ीर आज़म लकी हैं कि उनकी वालदा जो हैं वो एक नेचुरल, जिसे आप कह लें डेथ उनकी हुई है। Pakistan के जो वज़ीर आज़म हैं या यहाँ पे जो लीडरशिप है उनकी जो जो वालदा हैं या तो वो इस हालात में फ़ौत होती हैं कि औलाद एग्ज़ाइल में बैठी होती है और उनको यहाँ पे अकेले दफनाना पड़ता है, जिस तरह नवाज़ शरीफ और जो मौजूदा prime Minister शहबाज शरीफ साहब हैं, ये I think exile में बाहर थे और इनकी वालदा को Pakistan में दफनाया गया था, शायद ये नहीं आ सकते थे। और साथ ही जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी हैं उनकी जो वालदा हैं वो उनको जो है वो दहशतगर्दों ने मार दिया था। और भी बहुत सारी मैं मिसालें दे सकता हूँ। सो मुझे लगता है इस हवाले से भारत के वज़ीर आज़म जो हैं वो लकी हैं कि वो उनकी वालदा Pakistan में ही, भारत में ही वफ़ात पाई हैं, वो भी भारत में है और वो अपने सारे रिचुअल्स भी अदा कर सकते हैं। खैर ये तो हो गई, लेकिन
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आपने देखा किस तरीके से Pakistani media और Pakistan के prime Minister का रिएक्शन आया। हालांकि ये बहुत इनिशियल रिएक्शन है, बहुत सारे रिएक्शन आ सकते हैं Pakistan की तरफ से, और भी वीडियो आएंगे इस टॉपिक पर। But prime Minister modi ji की माता का जो देहांत हुआ है वो सौ साल की उम्र में हुआ है। सौ साल की उम्र में मैं आपको बताता हूँ, मेरे एरिया में अगर किसी का भी देहांत होता है ना, मतलब होता है तो किसी का तो नहीं, मतलब जो पैसे वाले होते हैं उनकी बात कर रहा हूँ, वो काफ़ी मतलब दुखी तो होंगे ऑब्वियसली, उनके घर में देहांत हुई, किसी की डेथ हुई है, बट वो एक जो फ्यूनरल प्रोसेस होती है उसको सेलिब्रेशन के साथ निकालते हैं। मतलब अब देखें तो बैंड बाजा या काफ़ी अच्छे से फूलों के साथ सजा कर विदा करते हैं, क्योंकि सौ साल तक जीना ही एक मतलब अपने आप में एक बहुत बड़ी बात मानी जाती है। और आज के टाइम के तो जो लड़के हैं मुझे नहीं लगता कि वो सौ साल तक जिएंगे। पहले के टाइम के जो थे वो ऑब्वियसली इतनी फ्रेश एयर और फ्रेश सब चीज़, जो आज के ज़माने में जो मिलावट है वो आपको भी पता है कि क्या सीन है, क्या बोलने की ज़रूरत नहीं है। और अब कमर चीमा जो बात बोल रहे हैं, कमर चीमा बात बोल रहे हैं कि यार भारत के prime Minister काफ़ी लकी हैं और Pakistan में तो ऐसा होता नहीं है। Pakistan में अगर डेथ हो रही है तो वो शहबाज शरीफ या नवाज़ शरीफ या बिलावल भुट्टो अपनी माँ के मतलब फ्यूनरल में ही शामिल नहीं हो पाते। इस तरीके के करप्शन करके ये लोग भागते हैं और फिर ये बाद में आते हैं, तो इस तरीके का सीन होता है। अब इस टॉपिक के बारे में मैं क्या बात करूँ यार, वैसे भी ये कंपैरिजन वगैरह होना नहीं चाहिए। ये मतलब किसी की डेथ का कंपैरिजन अपने लीडर्स या अपने यहाँ के सेम prime Minister जब वो रहे उस टाइम की कंडीशन से कंपेयर करना मेरे हिसाब से रॉन्ग है। मैं थोड़ा सा modi ji का जो ये वर्किंग स्टाइल है उससे अब मुझे नहीं पता इंस्पायर होना चाहिए या क्या है। बहुत सारे लोगों के दो तरीके के रिएक्शन आ रहे हैं, आज, आज तो छोड़ देना चाहिए था। modi ji ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए एक रेलवे का कार्यक्रम था उसको ज्वाइन किया और शायद वंदे भारत एक्सप्रेस का कुछ उद्घाटन वगैरह या जो भी था उसमें वो शामिल हुए। और उसके बाद मतलब ये बात हो रही कि यार आज ही उनका मतलब माता जी का देहांत हुआ, दो घंटे बाद एक फंक्शन ज्वाइन करते हैं, मतलब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए, वहाँ पर प्रेजेंट होकर नहीं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उन्होंने ज्वाइन किया, जो कि पहले से शेड्यूल था। ऐसा नहीं है कि बाद में अभी शेड्यूल हुआ, पहले से शेड्यूल था, तो इस वजह से शायद उन्होंने ज्वाइन किया हो। और ये भी एक अच्छी चीज़ है यार, ऐसा सोच सकते हो आप कि वो prime Minister हैं, इतने सारे लोगों की उम्मीद है, इतने सारी वोट, इतनी बड़ी आबादी, तो वो अपने पर्सनल लाइफ के कारण अपने वर्क को डिस्टर्ब नहीं करना चाहते हैं। तो मुझे अच्छा लगा ये चीज़, आपको कैसा लगा? हालांकि बहुत कठिन समय है, मुझे नहीं पता कैसे रिएक्ट किया जाए, आपको बताइए प्लीज़ comment सेक्शन में। चैनल को सब्सक्राइब।